दोस्तो अभी तेजगेंदाज में जो वॉर्ल्ल रिकोर्ड था वो टूट चुका है वो टूट के जो निया रोकट हुआ है वो वो वै कोड ने वो इनूवर्स रिकोर्ड हुआ है क्या है मैं दिल में बताऊँगा इसके लिए आपको जुरेंना होगा। स्पोर्स टाइम इंदी में था कि मैं जाक पुछ बता सको दोस्तों टी-20 वर्लकप खतम होने के बाद लगबख सभी दोग इंटरनेशनल सीरीज खिलना शूरू करती है जैसे कि इंडिया न्यूजलैंड का हो रहा है इंडिया पे वहाँ पर बंगलादेश में हो रहा है वह भी चौक गए जिया दोस्तों स्वेब अक्तर इससे पहले लगबख 161 किलोमेटर पर आर्ट स्पीड पे बॉलिंग किये थे जो कि वर्ल्ड रिकॉर्ड है लेकिन अभी हसान अली ने वर्ल रिकॉर्ड तोर के 219 किलोमेटर जिया दोस्तों 219 किलोमेटर पर आवर पे ब अली क्रिकेट वहापर भी ऐसा बॉल फेका नहीं गया है और वर्ल रिकॉर्ड में सिर्फ इंट्रिनेशनल क्रिकेट को ही माननेता दिया जाता है तो हसन अली ने इतना बॉल करके जैसे वर्ल रिकॉर्ड कमा उसे मैच में एक स्पीनन ने बॉल किया है 148 किलोमेटर पर आर और वो है मौमद नवाज मौमद नवाज ने ऐसे बॉल करके स्पीन बॉलिंग में युनिवर्स के रिकॉर्ड बना दिया है शौट रन अफ लेके स्पीन बॉलिंग एक्षन के साथ 120 किलोमेटर पारार मैक्सिमम किया जा सकता है लेकिन 118 किलोमेटर पारार ये भी का सिस्टेम था वह सिस्टेम में टकनिक की खराबी हो गया था जिहां दोस्तों वह बॉल था 142 पार लगाट उससे 219 किलोमेटर पार अब बताया और 90 किलोमेटर पार बॉल को 148 किलोमेटर पार बॉला गया साथ में वहाँ पर दिखाए भी आ तो ये था एक टेकनिकल फॉ प्रोमेंका!